सभी साथियों को, जितने भी अपने हरियाणा CET MAINS की तैयारी करने वाले भाई बहन सभी को राम राम। हरियाणा CET MAINS को लेकर भाई एक Case हो चुका है और जो Case जो दर्ज हुआ है वो भी ऐसे नहीं, बिल्कुल Solid Reason के साथ में जो Case है वो दर्ज हुआ है। मैं अभी आपको दिखा भी देता हूँ क्या Case हुआ है, किसने किया है, तो बिल्कुल डिटेल में बताता हूँ। उससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं Case की बात कर लेता हूँ तो भाई Case जो किया है वो किया है एक्स सर्विसमैन ने। अगर मैं बात कर लेता हूँ एक्स सर्विसमैन की, तो उन्होंने Case किस तर्ज पे किया है, सॉलिड पॉइंट क्या है। तो सबसे पहले तो इनके तीन पॉइंट हैं मेन मेन। एक तो ये है, यहाँ पर देखिए जो कुछ फीमेल हैं इन्होंने कुछ डाटा उठाया है। सिर्फ जो एडवोकेट तक जो डाटा प्रोवाइड किया है वो दिखा रहा हूँ मैं आपको। जो एडवोकेट के पास में जो, जो डाटा दिया है वो दिया है इन्होंने पेज नंबर 104 से लेकर पेज नंबर 1400, मतलब 400 पेज के बीच में ही इन्होंने डाटा दिया है। बाकी पेज तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। इनमें इन्होंने जो डाटा प्रोवाइड किया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या है, कुछ फीमेल ऐसी हैं जिनको एक्स सर्विसमैन शो कर रखा है। तो ये पहला पॉइंट है इनका, आप देख सकते हो। कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके एक्स सर्विसमैन हैं या फिर वो डिपेंडेंट एक्स सर्विसमैन है, लेकिन 5 नंबर क्लेम कर रखे हैं। दो पॉइंट हो चुके हैं। तीसरा पॉइंट यहां पर क्या है, एक्स सर्विसमैन जो है ना, एक्स सर्विसमैन जो है मतलब उनको बाद में उठाया है, पहले डिपेंडेंट एक्स सर्विसमैन को उठा लिया। और पॉलिसी कहती है पहले आप एक्स सर्विसमैन को उठाओगे, अगर एक्स सर्विसमैन नहीं होते हैं तो आप डिपेंडेंट एक्स सर्विसमैन को उठा सकते हैं। लेकिन यहां पर क्या है, एक्स सर्विसमैन जो हैं वो काफी बाहर हो चुके हैं, जिस वजह से उन्होंने कोर्ट में Case किया। कोर्ट में Case भी वो नहीं करते। जिसनी मेरी बात हुई है एक्स सर्विसमैन साहब से, तो उन्होंने मुझे ये बताया कि सर हम पहले गए थे HSSC ऑफिस, वहां पर गए, हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई। हम करीब उस टाइम पर 25-30 एक्स सर्विसमैन वहां पर मौजूद थे, लेकिन हमारी HSSC में कोई सुनवाई नहीं हुई। उसके बाद में हमें थक हार के कोर्ट का सहारा लेना पड़ा। ऐसा नहीं है कि हम पहले कोर्ट में गए हैं, पहले हम HSSC ऑफिस गए, वहां पर हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई। उसके बाद में हम कोर्ट का सहारा लेना पड़ा। तो एडवोकेट जो हैं वो अंकुर सिदार हैं और यहाँ पर जो है Case भी दायर हो चुका है। जल्दी ही कोर्ट में Case के ऊपर सुनवाई भी होगी। जैसे ही कोई अपडेट आएगी तो मैं आपको बता भी दूंगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, वैलिड रीजन दिया है भाई। यहाँ पे जो कैंडिडेट है ना, इनका सारा एक डाटा जो प्रोवाइड किया गया है, मतलब अंकुर सिदार वकील के पास में, तो ये डाटा प्रोवाइड किया है जिसके बेस पर इन्होंने Case किया है। ठीक है, तो मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। बाकी एक Case तो ये हो चुका है और एक Case और भी होने वाला है जो कि इक्वलिटी को लेके है, तो वो भी मैंने आपको बताया था। तो वो Case अलग है, ये Case अलग है। तो कहीं ना कहीं अगर देखो ये Case में दम है, इस Case में दम इसलिए है क्योंकि यहाँ पर साफ साफ दिखाई दे रहा है कि गड़बड़ी हुई है। हर कोई बोल सकता है, ये कोई थोड़ा सा बेवकूफ़ आदमी है ना, उसको छोड़ के थोड़ी सी समझदारी भी रखता है कोई आदमी, तो वो आदमी आराम से बता सकता है कि यहाँ पर गड़बड़ी हुई है, ये कोर्ट में लीगल पॉइंट देखे जाएंगे। तो यहाँ पर क्या है, इजीली जो है वो इनका सोल्यूशन हो जाएगा। अगर एग्जाम जो है वो पाँच छः को टल भी सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है, अब इनके ऊपर क्या है, थोड़ा सा डिले भी हो सकता है एग्जाम, लेकिन ये है जो भी अपडेट थी वो मैंने आपको बता दी है। एग्जाम पे भी इफेक्ट पड़ सकता है इस चीज़ का। तो यहाँ पर अगर पहले सॉल्यूशन अगर इनका हो जाता है तो एग्जाम पाँच या छः को हो जाएगा। अगर इनका सॉल्यूशन नहीं होता है तो कहीं ना कहीं पाँच छः को अगस्त को एग्जाम जो है वो नहीं हो पाएगा। तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। इसके अलावा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, have a nice day and good luck.